हेलो एप्रिवान कैसे हो आप सब तो गैज आस तारीक हो चुकी है आठ फरवरी 2024 और हर रोज की तरह हमारे सामने आज भी IPL 2024 को लेकर इसके साथ ही IPL की सभी 10 की 10 टीमों के रिगार्डिंग और भारतिंग लिंक के बीच में सीरीज को लेकर भी दिनवर की जितनी भी बड़ी और important अपडेट्स निकल कर आईयों सभी को लेकर हम आपके सामने आ चुके हैं वीडियो हमेशा की तरह काफी ज़्यादा informative काफी ज़्यादा investing होने वाली है और आप लोगों को इस वीडियो को देखना है बिलकुल last तक लेकर इससे पहले कि मैं वीडियो स्टार्ट करूँ अगर आप लोग हमारे चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब स्ट्राइब परके नोटिफिकेशन बेल को जरू दबाएए जिससे हमारी वीडियो की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंस सके तो गाइस बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हमारे आज के दिन की सबसे पहली अपडेट निकल कर आ रही है रोहिज शर्मा की साइट से जहां पर हमने आपको बताया था कि रोहिज शर्मा की वाइफ रितिका सजदे के मुंबई इंडियन्स के उपर कॉमेंट की एक बाग अब रोहिज शर्मा को एक बार फिर से जो ट्रेट विंडो है उसके उपर काफी ज़्यादा अप्रोच किया जाने लगा है पीच में हाल अब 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 अपनी टीम में रोहिज शर्मा को इसमें के बारे में वहां पर अप्रेट देंगे कि रोहिज शर्मा को कि सब्कॉलत brake के दिन की अगली अपडेट और ये अपडेट निकल कर आ रही है महींद सिंग धोनी की साइट से जहां पर हमने आपको बता दिया था कि इंजरी से रिकवर होने के बाद अब MST ने IPL 2024 के लिए पनी प्रिपरेशन को स्टार्ट कर दिया था उनकी फोटोस तो आप लोग स्क्रीन अपना आखरी IPL का सीजन खेल रहे है इसके साथ ही इनके बैट को अगर आप घ्यान से देखेंगे तो यहां पर प्राइम करके इनके बल्ले के उपर ब्रैंड नेम है जो कि इन ही के एक दोस्त का है जो कि एक छोटी से क्रिकेट शॉप रन करते हैं तो ऐसे में माही उनको अब दी शाउट आउट दे रहे हैं जिससे कि उनके जो बैट की ब्रैंड है उसको यह आखरी सीजन प्रोट कर पाएंगे फिलाल गई जब चलते हैं हमारे आज के दिन की अगली अपडेट और यह अपडेट हमें देखने को मिलीए विराट कोली की साइट से फैंस काफी ज ज्यादा हाई प्रोबैबिटी है कि जो पांचो और आखरी मकाबला धर्मिशाला में होने वाला है उसको भी स्किप करने वाले है इसका जो रीजन है वो फिर से सेम रखा गया है जो कि पहले था यानि कि परसनल रीजन के चलते हुए विराट कोली मैच नमबर तीन और मैच चमबर चार में पाटिस्पेट नहीं कर पाएंगे तो जो भी फैंस विराट कोली की वज़ा से ही इस टेस सीरीज को देखने वाले थे या फिर इस टेस सीरीज में विराट के आने का बेट कर रहे थे जैसे कि वो अग्रेशन वाली चीज़ हमें देखने को मिलती वो आप न बुम्रा ने कल काफी सारे रिकॉर्ड बना दिये जहां पर यह इंटर्नेशनल ट्रिकेट के हिस्ट्री में सिर्फ ऐसे चौथे प्लेयर बन गए जिन होने की टेस्ट टीवेंटी और इसके साथ ही ओडिया फॉर्मेट में नंबर वन की पोजिशन हासिल कर ली इनसे पहले और जब बना चुके हैं तो फिर इस रिकॉर्ड को बनाने के बाद बुम्रा के साइट से हमें काफी ज़्यादा क्रिप्टिक स्टोरी इनके स्टोरी इंस्टर्राम हैंडल के ओपर देखने को मिली जहां पर बुम्रा ने जो स्टोरी लगाई वो आप स्क्रीन के ओपर हो गया तो वहीं लोग इनके फैंस बन गए और इनकी काफी ज़्यादा तारीफ कर रहे हैं दरसल उनके कहने का मतलब उस पीरियद से था जब बुम्रा करीब करीब आउस्ट्रेलिया के साइट से अभी तक अपने उपर जो कारवाई होने वाली है उसका इंकजार कर रहे हैं ऐसे में अगर इनके उपर किसी तरीकी का बैन लगता है तो फिर काफी ज्यादा हाई चांसे हैं कि ग्लेन मैक्सवेल के रिप्लेस्मेंट के तलाश आर्सीवी को अल में मौझूद है विल जैक्स तो की साथ अफ्रिकेंट ट्वेंटी लीग में प्रिटोरिया कैपितल्स की साइट से खेलते हैं जिस तरीगे से वो हिटिंग करने हैं बिल्कुल लाइक टू लाइक रिप्लेस्मेंट हमें देखने को मिलते हैं उनके जो सिक्सेटिंग एमिलि इशान किषिन जो की BCCI के साथ उनका पता निगुस्तो इश्यू चल रहा है क्योंकि BCCI को कोई भी क्लेरिटी नहीं कि इशान किषिन कहां पर एंग्यों है लेकिन FINALLY इशान किषिन की साइट से अफ्डेट देखने को मिली है यह हैं हार्दिक पांडिया और कुर्णल पां चाहते थे कि KS भारत या फिर दुरूप जुरैल को हटा कर इशान किशन को मौगा दिया जाए शायद अब ऐसा नहीं होगा और इशान किशन हमें सीधे IPL में ही खेलते वे नजर आएंगे लाल गई जब चलते हैं हमारे आज के दिन की साथ भी वड़ी अपडेट और ये कि रिशब पंथ अपनी recovery के उपर पूरी तरीके से dedicated होकर मेनत कर रहे हैं और वो पूरी तरीके से almost confirm है कि वो IPL 2024 में return करेंगे लेकिन इसके साथ युन्होंने ये भी clear किया कि अगर रिशब पंथ 100% fit नहीं हो पाते हैं या फिर अगर ऐसी कोई condition आ जाती है कि DC की टीम में हम वो impact player के तोर पर देखने को मिलते हैं तो फिर उस case में ये team डेविड वार्नर को ही captain मनाईगी तो जिस तरीके से statement इन्होंने दी उसको सुनकर ऐसा लग रहा था कि मानो इन्होंने already डेविड वार्नर को confirm कर लिया है कि वही captain रने वाले हैं तो ऐसे में most probably IPL 2024 में डेविड व आईए वो हम इसी update में cover कर लेते हैं तो सबसे पहले तो KL Rahul के regarding अच्छी update है कि उनकी recovery काफी अच्छी गई है most probably KL Rahul हमें अपना return इसे मकाबले से करते हुए नजर आएंगे इसके साथ ही जस्पृत बुम्रा के regarding भी update है पहले ये कहा गया था कि जस्पृत बुम्रा हमें इ जल्ड हो गए तो उनको भार किया गया था ऐसी पहली update थी लेकिन बाद में clear किया गया था कि उनको break भी गई है वो भी अपना Instagram काबले से return करेंगे तो guys इस वीडियो ही तक थी अधर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो इसको like करके हमारे चैनल को ज़रूर कीजिए सबस्क्राइब